दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं आपके BSc third year fifth semester botany के यूनिट एट एंजाइम से जुड़ा हुआ एक टॉपिक Nutraceutical. तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि Nutraceutical होते क्या है, Nutraceutical कितने टाइप के होते हैं, इनके क्या इंपॉर्टेंस है और क्या यूजेज है। The concept of nutraceuticals was given by Greek physician Hippocrates. तो Nutraceutical का जो कंसेप्ट था वह हिप्पोक्रेट्स द्वारा दिया गया था, जिन्हें हम फादर ऑफ मेडिसिन के नाम से भी जानते हैं। इनका मानना था कि फोकस ऑन प्रिवेंशन, यानी कि जो हम लोग दवा करते हैं, दवा की जगह क्या करें कि रोगों से लड़ने की क्षमता उत्पन्न करें। जैसा कि एक कहावत भी है मेडिसिन के टर्म में, prevention is better than cure. तो आपको बता दें कि जो Nutraceutical टर्म है ये दो टर्म से मिलकर बना है, न्यूट्रिशन एंड फार्मास्यूटिकल्स। और आपको बता दें कि टर्म फार्मास्यूटिकल 1989 में डॉक्टर स्टेफन डी फेलिस द्वारा दिया गया था। According to Doctor Stephen De Felice, nutraceuticals is any substance that is a food or a part of food that provide medicinal or health benefit include the prevention and treatment of disease. यानी कि डॉक्टर स्टेफन डी फेलिस का कहना था कि जो Nutraceuticals हैं ये एक प्रकार के ऐसे सबस्टेंस हैं, या फिर ऐसे भी कह सकते हैं कि जो Nutraceutical हैं ये एक प्रकार के फूड हैं या फूड के पार्ट हैं जो कि दवाओं की भांति हमें रोगों से लड़ने की क्षमता प्रदान करते हैं या फिर हमारी रोगों से रक्षा करते हैं। तो इस तरह से हम Nutraceutical को कैसे डिफाइन कर सकते हैं, आइए देखते हैं। A food that provides medicinal और health benefit including the prevention and और ट्रीटमेंट ऑफ ए डिजीज़। तो यहाँ पर आपको बता दें कि जो Nutraceuticals हैं ये आपको एक ऐसा ट्रीटमेंट देते हैं जिनका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता, बल्कि जो दवाएँ होती हैं या एक तरह से जो थेरेपेटिक एजेंट होते हैं उनके कुछ साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलते हैं। तो इस तरह से देखा जाए जो Nutraceuticals का जो कंसेप्ट है यह दो चीज़ों से मिलकर बना है, न्यूट्रिशन और फार्मास्यूटिकल्स। न्यूट्रिशन यानी कि जो हमें फूड से मिलता है और फार्मास्यूटिकल्स यानी कि जो हमें रोगों से या फिर इंजरी से बचाता है। यानी कि ऐसे न्यूट्रिशन जो कि हमें रोगों और इंजरी से बचाते हैं और साथ ही साथ हमारे इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं, उसे हम बोलते हैं Nutraceutical. तो आइए Nutraceuticals के कुछ एग्जाम्पल हम देखते हैं। जैसे कि अगर हम बात करें plant sterol, soya protein, grain और इसके अलावा कुछ सॉल्युबल फाइबर है जो कि हमारे कोरोनरी हार्ट डिजीज़ को कंट्रोल करते हैं। उसी तरह जो कैल्शियम है वो ऑस्टियोपोरोसिस यानी कि हड्डियों से संबंधित जो रोग है उनको नियंत्रित करता है। उसके अलावा फ्रूट और वेजिटेबल्स जो है हमारे में एंटीऑक्सीडेंट का काम करते हैं, यानी कि कैंसर को रोकने की क्षमता रखते हैं। इसके अलावा जो फोलिक एसिड है ये हमारे न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट को भी कंट्रोल करता है। और भी एग्जाम्पल अगर हम देखें जैसे कि रिवर्जेट्रॉल और ग्रेप, इसके अलावा फ्लेवोनिडीन्स, और सिट्रस जो कि एक तरह से एंटीऑक्सीडेंट का काम करते हैं, ओमेगा थ्री फैटी एसिड और जो फिश ऑयल है ये हमारे शरीर में कार्डियोवास्कुलर जो डिजीज़ है उसको कम करते हैं, यानी उसके रिस्क को रोकते हैं। तो इस तरह से जो फार्मास्यूटिकल है एक तरह से दवाएँ हमें देता है जिससे कि हम अपने रोगों को ठीक करते हैं और रोग होने के बाद हम इसका यूज़ करते हैं। जबकि अगर हम बात करें Nutraceutical की, ये एक प्रकार से डिजीज़ प्रिवेंटिंग है, यानी कि हम रोग होने से पहले ही इसका यूज़ करते हैं। जैसे कि हम अपने डाइट में कोई भी चीज़ लेते हैं तो वो एक तरह से हमारा क्या है, Nutraceutical है, जो कि प्रिवेंट करता है रोगों से। तो आइए कुछ न्यूट्रास्यूटिकल्स के एग्जाम्पल देखते हैं और वो कौन से डिजीज़ में हमारे लिए हेल्पफुल है, यानी कि उस डिजीज़ को पहले से ही कंट्रोल करते हैं। जैसे कि अगर हम बात करें ग्लूकोसामीन, ये जो कि हमारे लिगामेंट है उसमें पाया जाता है, कार्टिलेज टिश्यू है, टेंड्रॉन है। उसी तरह अगर हम बात करें कार्डियोवास्कुलर हेल्थ में तो मिलेटोनिन है, डीएचए है, ये सब क्या करते हैं कि हमारे बॉडी में जो भी हार्ट से रिलेटेड चीज़ें हैं या हार्ट से रिलेटेड डिजीज़ है उनको कंट्रोल करते हैं। अब ये मिलते किससे हैं, सोयाबीन, ऑलिव ऑयल या फिर हमारे बोन मैरो में पीनियल ग्लैंड है वो भी सिक्रीट करता है मेलाटोनिन। इसके अलावा डीएचए जो है वो फिश ऑयल में पाया जाता है। इसी के साथ साथ जो रिजर्वेट्रॉल है, कैरोटेनॉइड्स है और कैटिसिन है, ये सब grapes, red wine, carrot, sweet potato, tea extract, इन सभी में देखने को मिलते हैं। इसी तरह से और भी डिजीज़ है उनके Nutraceutical दिए गए हैं और उनके स्कोप दिए गए हैं, आप इनको देख सकते हैं ये हम किससे प्राप्त होते हैं, इनके क्या-क्या वर्क है। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ न्यूट्रास्यूटिकल्स की, यानी कि हम Nutraceutical को कैसे डिवाइड कर सकते हैं। तो पहला है नेचुरल सोर्स के अकॉर्डिंग, दूसरा है फार्माकोलॉजिकल कंडीशन के आधार पर और तीसरा है केमिकल कंस्टिट्यूएंट के आधार पर। तो यदि हम केमिकल कंस्टिट्यूएंट के आधार पर देखें तो आपको यहाँ पर अलग-अलग क्लासेस दिख जाएंगे, ठीक है, जैसे कि इनऑर्गेनिक मिनरल्स है, प्रोबियॉन्ट्स है, प्रीबियोट्स है, ठीक है। इसके अलावा जो सोर्स के आधार पर देखेंगे तो सोर्स में आपके आएंगे प्लांट, एनिमल्स, मिनरल्स और माइक्रो ऑर्गेनिज्म, जैसे कि अलग-अलग प्रकार के आपको Nutraceutical देखने को मिलेंगे। यदि हम प्लांट की बात करें तो टोमेटो है, गार्लिक है, बहुत सारे प्लांट हैं जिनसे कि एंटीऑक्सीडेंट, बहुत सारे केमिकल कंस्टिट्यूएंट, Nutraceutical मिलते हैं। तो यहाँ पर हम कुछ इनऑर्गेनिक मिनरल सप्लीमेंट के बारे में बात करेंगे, जैसे कि कैल्शियम, मैग्नीशियम, आयरन, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कैल्शियम की। तो ये सबसे ज़रूरी है हमारे बोन के लिए, दांत के लिए, ठीक है ना। ये हमारे जो नर्व सिस्टम है उनके मेंटेनेंस के लिए भी ज़रूरी है, जो मसल्स हैं उनके फंक्शन के लिए भी ज़रूरी है और साथ ही साथ जो ब्लड क्लॉटिंग है उसके लिए भी ज़रूरी है। वहीं अगर हम बात करें आयरन की तो एक तरह से एनर्जी प्रोडक्शन का काम करता है और ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट जो कैरियर है, यानी कि जो हीमोग्लोबिन है उसका ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण भाग है। वहीं हम बात करें मैग्नीशियम की, यह मसल्स के फंक्शन और बोन फॉर्मेशन के लिए ज़रूरी है। अगला है फास्फोरस, ये energy production, phosphorylation process, bone और टीथ के फॉर्मेशन में मदद करता है। अगला जो एलिमेंट्स है वो है कोबाल्ट। तो कोबाल्ट जो है वो मेन कंपोनेंट है विटामिन बी ट्वेल्व और कुछ कोएंजाइम का। वही बात करें हम कॉपर की, तो कॉपर जो है ये collagen production, function of heart, energy production, absorption of iron, इन सभी चीज़ों को नियंत्रित करता है। वहीं हम बात करें आयोडीन की, तो ये हमारे थायराइड ग्लैंड के प्रॉपर फंक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। अगला जो एलिमेंट है वो है chromium. With insulin it help in conversion of carbohydrates and fats into energy and treatment of diabetes. इसके अलावा एक अगला जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स है जिसके बारे में हमें बहुत कम सुनने को मिलता है, जो कि है सेलेनियम, जो कि एक एंटीऑक्सीडेंट है और यह हार्ट और मसल्स के फंक्शन में मदद करता है। अगला एलिमेंट्स है जिंक, जो कि सेल के रिप्रोडक्शन के लिए इम्पॉर्टेंट है। इसके अलावा जो नियोनेट्स हैं उनके डेवलपमेंट में भी सहायक होता है। अगर चोट लगता है घाव भरने के लिए भी ज़रूरी है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, ये स्पर्म के प्रोडक्शन में भी मदद करता है। और जो हमारा जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स है, जो कि मेल हार्मोन्स है, उनके प्रोडक्शन में भी सहायता करता है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है जिंक। अब इसके अलावा आपको बता दें कि आप अपने जो ये टॉपिक है Nutraceutical, इसमें आप विटामिन के बारे में भी लिख सकते हैं, कुछ हर्ब्स के बारे में भी लिख सकते हैं। तो इन सभी चीज़ों को इंक्लूड करके आप Nutraceutical पर नोट बना सकते हैं। तो आपके एग्ज़ाम में बस बहुत आएगा इस टॉपिक से, शॉर्ट नोट आएगा और कुछ आने वाला है नहीं, ठीक है। तो मैंने जितना भी टॉपिक आपको प्रोवाइड करा है वो बहुत इनफ है आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।